आहत रिशी मुनी करुन स्वर में भगवान विश्णू को पुकारते हैं। वही सच्ची हरी आराधना में लगे मनुशत रूपा की तप शक्ती के सन्मुक असुर स्वैम आहत होकर भागते हैं। रिशी मुनियों पर निरंतर अत्याचार की सूचना पाकर समराध प्रिवरत प्रतिग्या करते हैं कि वे प्रिथ्वी लोग पर शान तेज थापित करेंगे। प्रिवरत के प्रहारों से आहत असुर जब दैत्य गुरु शुक्राचारे पर दैत्य शत्रू होने का आरोप लगाते हैं, तब कृत्थ शुक्राचारे उन्हें अपमानित कर पाताल लोटा देते हैं। शुक्राचारे के आभान पर पधारे शनिदेव दैत्य गुरु को प्रताडित कर स्वेव प्रिवरत को दंडित करने की घोशणा करते हैं। किन्तु शिरी हरी विश्णु अपने अमोग अस्त्र के द्वारा शनिदेव को आहत कर प्रेवरत की जीवन रक्षा करती है कि मेरे मस्तक पठामे शरीदेव आप अपनी सी कुद्रिष्टी से थंसार को अपने चरणों में जुकाने का दंब भरते थे शनिदेव मुझे अपमानित ना कर रहूं अपमानित ना करूं तो क्या करूं आपकी कुद्रिष्टी से भयानक तो मेरी शक्ति है जब मैं सूर्य चंद्र को ग्रेस कर उनका तेज खंडित करता हूं तब किसी विश्णु का साहस मुझे रोकने का नहीं होता रहूं ओच स्वर में चिलाना मुझे भी आता है शनिदेव देट गुरु शुक्राचायर के पश्चाक आपका भी आंकार खोस्त हो गया अब मैं देट शक्रों को स्वयम समय आने पर दंडित करूंगा तुम क्या अपने कटे होए मस्तक से अस्त्र चलाओगे रहूं जाए अपने पिता सूर्यदेव से जाकर पूछे कि राहू का खटा हुआ मस्तक कहां कहां से अस्त्र चलाने में सक्ष्रम है यह कारी यदि मात्र मैं करता तो पुट्र शनी जगदीश्वर भगवान विश्णु के भक्तों से शत्रुता करके तुम अपने सर्वनाश को निमंत्रन दे रहे हो मुझे आपके परामर्श की आवशक्ता नहीं है जूर्यदेव पुट्र शनी मैं तुम्हारा पिता हुए तुम्हारा परम हितैशी हूँ तथा पिता के शत्रों को मित्र बनाकर अपनी कीर्थी और यश्का नाश कर रहे हो सौधान सूर्य यदि तुमने मुझे पर आक्षेप किया तो मैं तुम्हारी कीर्थी और यश्का नाश कर दूगा तू क्या मेरी कीर्थी और यश्क का नाश करेगा प्रवंचक? मेरा तेश और मात्र में तुझे भस्म कर सकता है। वो तो मैं तेरे अमरित पान की मर्यादा रखने के कारण तुझे शमा कर देता हूं। अपने गौरफ यश्किर्थी का नाश करने वाले को अक्षमा कर देने वाला मैंने आपके अतरिक दूसरा नहीं देखा। इन दुष्टों के साथ रहकर तुम धर्म नीति और मर्यादा का पालन करना भूल गये नहीं। अपमानित होकर जीवित रहने से दोचित है मृत्ति को स्विकार कर लेना। जग्दीश्वर भगवान विश्टु के अमोग अस्तर के सम्मुख आज तुम दोनों का भयाना का पान हुआ है। सूर्यदेव मैं इस अपमान का प्रतिशोद लेकर ही रहूंगा। अपमान की धदकती होई ज्वाला में जलते होई शनी की प्रतिक्या भी सुनले। कि समय आने पर मैं विश्णु का इतना ही घौर अपमान करूंगा। जिससे विश्णु सारे संसार में कलंकित हो जाएगा। ना शनी ना। केवल अंकारवश ऐसी भयानक प्रतिज्या करना उचित नहीं है। उचित अनुचित की शिक्षा शनी को नहीं देना सूर्यदेव। शनी स्वतंत्र है शक्तिशाली है। तो जो इच्छा हो वो करो। मैं अभागा पिता तुम्हें कल्यान का आशिर्वाद भी नहीं दे सकता। इस समय सूर के प्रकट होने के पीछे याध है किसकी प्रेरणा थी। किसकी। उसी जग्दीश्वर विश्णु की अर्थात। अर्थात हमारा क्रोध भलक कर कहीं प्रतिशोध का रूप न धारन कर ले। इसी कारण विश्णु ने आपके पिता और अपने चाटुकार सूरी को हमारे समीप भेजा। कि इसका परिणाम तो और भी अधिक भयानक हो गया रहू। कि अब मैं संसार खोर अपनी भयानक शक्ति का आभास करवा के ही रहूंगा। पती परमेश्वराए नमो नमा। भिगुपुत्र शुक्राचार की विनिती सुने के अलाश्पती। भगवान के अलाश्पती तथा माता पार्वती की। शान। हमारे भीना बुलाए यहां आने का प्रयोजन क्या है भिगुपुत्र। मैंने अपने महान पिता महर्शी भगु की आज्या के अनुसार आपको अपना आराध्य स्विकार किया है। तुमने सच्चे मन से हमें अपना आराध्य स्विकार नहीं किया। यह आप क्या कह रहे हैं के लाश्पती। सत्य कह रहा हूं इसके एक नहीं अनेक कारण। तनिक्स पश्ट करे महिश्वर। सुने शुक्र अचार, सर्व प्रथम कारण तो यह है कि जो भक्त अपनी भक्ति की घोषणा करता है। वो सदा हमारी दृष्टी में संदेह स्पद बना रहता है। भक्ति की घोषणा? हाँ शुक्राचारे अनेक भक्त हमारे चित्रों हमारी मूर्थियों को अपने प्रासादों में स्थापित कर हमारे लगु चित्रों को अपने शरीर में धारण कर भभूत मल कर हमारी परम्भक्ति का ध्रम्मुद्पन करते हैं इस सत्य से तो अब तक ने भी अपरिशती स्वामी वस्तुता उनके स्वांग में भक्ति के स्थान पर एहकार के संतुष्टी ही प्रमुख रहती है भक्ति और एहंकार तो तो विप्रीत तत्व है महिश्वर अपनी स्वार्थ सिध्धी के लिए अनेक विप्ति इन दोनों विप्रीत तत्वों का प्रयोग एक साथ करने में भी भैवीत नहीं होते स्वामी आप स्रिष्टी के समस्त कारणों के भी कारण है आपकी गूड भाषा तथा संकेतों को समझना असंभव है तनिक सरलता से अपना कथन स्पष्ट करें नियांता ने अभी तरह किसी ऐसे गूड संकेतों अथ्वा भाषा का निर्माण ही नहीं किया जो तुम्हारी आपके श्रीमुख से सुनने का सवभाग्य भला मैं कैसे छोड़ दूं हम तुम्हारे स्वभाव से अपरिचित नहीं है देवी पारवती तो मेरे पूछने से पूर्वी मुझे बताएं कि भक्ति और अहंकार का प्रयोग एक साथ कौन करता है इसका एक प्रमाड़त हो दे अहंकार संदुष्टी के लिए आप जैसे व्यक्ति भक्ति को ही साधन बना लेते हैं कि देवी पारवती इनके प्रासादों में हमारी मूर्ती जितनी विशाल होगी चित्र जितना सुन्दर होगा गोश्रा जितनी तीव्र होगी भक्ति से उपजा इनका अहंकार उतना ही अधिक संतुष्ट होगा हाँ स्वामी अहंकार को मन की संतुष्टी से अधिक दूसरे की प्रतिक्रिया देखने में आनंत प्राप्त होता है हाँ देवी पाद्वती जब लोग इनके द्वारा स्थापित मूर्थी चित्र अत्वा इनके भक्ति के प्रशंसा करते हैं । सेथी य।ह अनन्दित होता है। ये सच्चे मंसे आपको अपना आराज्य स्विकार किया है। यदी ये सथ्य होता तो तुम हमारे आदेश की परामर्श कहकर अभेलना नहीं करते शुक्राचारे सद्धित ये है भुलिनात कि आपके आदेश के पश्चात भी हमारे मित्र शनीदेव और राहु ने हमें पाताल लोग जाने को विवश कर दिया था शुक्राचारे यदि तुम कू संगति और स्वार्थी मित्रों के कारण विवश होते रहे तो तुम्हें देट्य गुरु कहलाने का क्या अधिकार है कि तुम देट्यों के हितका नहीं सर्वनाश का कारे कर रहे हैं अब जब तक तुम्हारे मन में हमारी सच्ची भक्ती जागरत नहों तब तक क्यलाश आने का कश्ट न करना हाँ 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 इस प्राकरतिक सौंदरे को देख रही हो देवी बहिर्शमती आकाश के सूर्यदेव के साथ अपने मनमंदिर के सूर्य को भी देख रही हैं स्वामी उस सूर्य की भाति इस सूर्य को भी अनेक अनेक कार्य पूर्ण करने हैं यह क्या यह अन्दकार क्यों? यदि अन्दकार ना होगा तो रजनी का सौंदरे कैसे व्यक्त होगा? अन्दकार से सौंदरे का कैसा संबंध? संबंध है स्वामी यदि अन्दकार ना होगा तो सौंदर्य भी नहीं होगा? अर्थात अर्थात सौंधर्य का जन्म ही गहन अंधकार के मध्य होता है तुम परिहास कर रही हो देवी यह परिहास नहीं सत्य है प्रिये कवी के गहन अचेतन में कविता का जन्म होता है एक चित्र का जन्म होता है चित्रकार के हृदय की अटल गहराईयों में समाधी का जन् ध्यान का जन्म ये सब भी तो गहन अंदकार के मध्य ही होते हैं एक बीज फुटता है तो भूमी के भीतर गहन अंदकार के मध्य तुम तो दार्शनिकों की भाषा बोल रही हो ऐसी भाषा सुनकर आनंद आ गया मैं निरंतर यही सोचता रहता हूँ परमपिता ब्रह्मा जी द्वारा स्रिष्टी सनरचना का अपूर्ण कार जो मुझ पर छोड़ रखा है वो क्या है? आपको पृत्वी लोग और समुद्र की सीमाओं की पुनर रचना करनी है सुवयम देवरिशी नारत ने बार बार इसका उलिख किया था पृत्वी की सीमाओं तो समुद्र से जुड़ी है उसकी पुनर रचना किस प्रकार की जा सकती है? मनो पुत्र प्रियवरत बैर्श्मति परंपिता प्रणाम तुम्हारे जीवन में वो अवसर आ गया है जब तुम अपने पराकर्म, बाहुबल, एवंग चातोर्य से प्रिथ्वी के सब्त खंड और सब्त समुद्रों की रचना करो ये कारे जगदीश्वर भगवान विश्नु की इच्छा से हमने स्रिष्टी रचना के समय तुमारे लिए ही अपोण छोड़ रखा था परमपिता अपनी बात निस संकोच कहो मनुपुत्र प्रिवरत ये सवभाग्य मुझे ही क्यों परमपिता तुमारे जन्म के पूर्वी तुमारे माता पिता के श्रेश्ट धार्मिक संसकारों के कारण ये महानकार्य तुम्हारे लिए निश्चित किया गया था अहो अहो परम पिता मैं धन्य हो गया प्रियवरत तुम्हारे इस महानकार्यों में देव शिल्पी तथा देवी बहरिश्मती के पिता विश्व कर्मा जी तुम्हारी अध्भुत सहयता करेंगे तुम दोनों पूर् शिल्पी का आवाहन करो पुनहां आपके दर्शन पाकर में धन्य हुआ आपकी आज्या पूर्ण करना मेरा धर्म एवां प्रथम करतव्य है तुम दोनों का कल्यान हो देव शिल्पिन विश्व कर्मन देव दर्शनार्थम अहम आवाहयामी अहम आवाहयामी अहम आवाहयामी समराथ प्रियवरत पुत्री ब्रह्ष्मती अगराम प्रणाम पिताश्री अज समय आपको कश्ट देने के लिए हम ख्षमा प्रार्थी हैं असमय नहीं इस आउसर के प्रतिक्षा मैं युगूं से कर रहा था जगदिश और भगवान श्री विश्नु की कृपा से आज वो शुब मुहरत आही गया इन्हें आपके आशिरवाद और सहीयों की आवश्रक्ता है पिता श्री पुत्री ब्रहष्मती जिस कारी को स्रिष्टी के रचनाकार ब्रमाहजी ने स्वयम पूर्ण करके तुम्हारे स्वामी और हमारे जामाता प्रियवरत को शेय प्रदान किया यह उसके वास्तव क्यादिकारी है इस महानकारी में सहयोग करना हमारे लिए गौरों का विशेय है पुत्र प्रियवरत आग्या पिता श्री परम पिता ब्रमाहजी की आग्या से हमने तुम्हारे लिए एक पर्मान किया है दिव्य आसन दिव्य थड़त सम्राठ प्रियवरत यह दिव्य आसन मैं तुम्हें प्रदान करता हूं प्रियवरत यह दिव्य खड़क भी ग्रहन करो लो और प्रम्पिता ब्रमाहजी के द्वारा सोपा हुआ यह कारिय पूर्ण करो इस दिव्यासन पर आसीन होते ही तुम दोनों को संपूर्ण प्रिथ्वी का जल्व भूमी भाग स्पश्रूप से दिखाए देगा और इस खड़क से निकला हुआ दिव्य प्रकाश तुम्हारी चानुसाद प्रिथ्वी माता के खंड खंड कर देगा अधुगुत इस कारी की सफलता के लिए तृदेव और समस्त ग्रह नक्षत्रों की क्रपा तुम्हारे साथ है किन्तु किन्तु क्या पिताश्री दिव्यासन पर आसीन होने के पस्चात तथा कार्यारम होने के पूर्व माता प्रिथ्वी की क्रपा अविश्य प्राप्त करना जो आग्या पिताश्री तुम दोनों का कल्याम है